glowofphysics में आपका स्वागत है। cyclotron की तीसरी वीडियो में आपका स्वागत है बच्चों। और cyclotron सीरीज की जो तीसरी वीडियो है वो है बच्चों प्रिंसिपल ऑफ वर्किंग, cyclotron का जो कार्यविधि है और उसका जो सिद्धांत है बच्चों, आपने उसमें इसमें इस तीसरी वीडियो को देखना है बच्चों। प्रिंसिपल ऑफ वर्किंग जिसको हम कहेंगे कार्य विधि। तो बच्चों cyclotron सीरीज में जो है आप दो वीडियो देख चुके हैं। सामान्य परिचय मैंने cyclotron का दिया था, उसके बाद हमने उसका कंस्ट्रक्शन आपको बताया है। अब है बच्चों उसका सिद्धांत क्या है, कार्यविधि क्या है। तो बच्चों इसको एक एक पॉइंट करके मैं डिस्कशन इसमें करूंगा और उसके बाद जो है अगर इसके चित्र की ज़रूरत पड़ेगी तो चित्र भी सामने लाऊंगा बच्चों। तो अब होता क्या है बच्चों, मैंने आपको कहा था बच्चों जो डीज होता है, ठीक है बच्चों, डीज के भीतर एक स्रोत होता है। डीज के भीतर, डीज के भीतर रखे स्रोत, स्रोत से उत्पन्न धन आयन, धन आयन डीज की ओर, डीज की ओर आकर्षित होते हैं, आकर्षित होते हैं, जो उस समय ऋण विभव पर, पर होता है। ठीक है बच्चों। अब बच्चों जो है मैं थोड़ा फिगर बता दूं, आप इस प्रकार से मैं इस पेज को दोबारा ला रहा हूं बच्चों। यहाँ देखिए, अगर आप यहाँ पर देखेंगे बच्चों, ध्यान देंगे, ये बच्चों थोड़ा पेज इसमें वो हो रहा है। ये देखो बच्चों क्या होगा, डीज के अंदर क्या होगा, एक स्रोत होगा। उस स्रोत से क्या होगा बच्चों कि जो धनात्मक आयन या पार्टिकल है वो क्या होगा, डीज की ओर आकर्षित होगा। अब क्या होगा बच्चों, ये डीज क्या होगा, इस पे ऋण विभव होगा बच्चों तो ये स्रोत से, ये देखो यहाँ पर ये स्रोत है, यहाँ पे स्रोत है, यहाँ से जो है हमने क्या किया, सबसे पहले तो हमने स्रोत से क्या निकालने हैं, हमने धन आवेशित कण निकालने हैं। अब वो धन आवेशित कण क्या होंगे, ये डी वन और डी टू दो डीज हैं, इनकी पोलरिटी इस समय इसकी पोलरिटी माइनस है, ये देखो बेटा नेगेटिव है, तो वो और उसकी ओर क्या होंगे, आकर्षित होंगे बच्चों। ये मैंने फिगर में दोबारा बता दिया बच्चों। तो पहला पॉइंट हमने बता दिया है कि डीज, ये देखो बच्चों पहला पॉइंट हमने बता दिया, डीज के भीतर रखे स्रोत से उत्पन्न क्या होगा, धनायन डीज की ओर आकर्षित होते हैं, जो उस समय ऋण विभव होता। कौन होता बच्चों ऋण विभव पे, वो डीज, डी वन डी टू दो है ना बच्चों। पहले डी वन ऋण विभव होगा तो क्या होगा बच्चों, वो जो स्रोत से जो है जो धन आवेशित कण आ रहा है वो डीज की ओर आकर्षित हो जाएगा, हो गया ना आकर्षित, और चुंबकीय क्षेत्र में वो लंबवत प्रवेश करेगा तो वो वृत्तीय गति करने लगेगा, आधे वृत्त में गति, और तुरंत क्या हो जाएगा, उसका डीज का जो है पोलरिटी चेंज हो जाएगा, ध्रुवता चेंज, वो ऋण है तो वो धन हो जाएगा और दूसरा वाला क्या हो जाएगा, ऋण हो जाएगा। अब दूसरा पॉइंट देखिए बच्चों, अब दूसरा पॉइंट मैं इसमें समझा रहा हूं, हो गया बच्चों। दूसरा पॉइंट इसमें बच्चों जो है बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, वैसे सारे पॉइंट महत्वपूर्ण बच्चों, आपको ध्यान देना होगा, बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। लंबवत चुंबकीय क्षेत्र के कारण, लंबवत चुंबकीय क्षेत्र के कारण धन आयन, धन आयन या धन आवेशित कण वृत्तीय पथ पर, वृत्तीय पथ पर गति करता है। और सबसे पहले वीडियो में मैंने यही बताया था बच्चों, जो चुंबकीय क्षेत्र है, ये देखो मैं फिर यहाँ पर छोटा सा बना दूं, ये देखो बच्चों, ये जो चुंबकीय क्षेत्र उत्क्रोशित चुंबकीय क्षेत्र जो उत्पन्न किया है ना बच्चों, मैंने बताया था जो विद्युत चुंबक, बड़ा चुंबक बताया था मैंने आपको ना बच्चों, ये क्या करेगा, इस कागज के तल के लंबवत अंदर की ओर जो है ये दिष्ट होगा। जैसे जो है वो धनावेशित कण जो है डीज की ओर आकर्षित होगा लंबवत, तो वो लंबवत गति करेगा और इस प्रकार से क्या करने लग जाएगा, वृत्तीय पथ पर गति करने लग जाएगा। ये जो आधा, ये देखो, ये इधर डी वन है और इधर क्या है डी टू, दो डीज हो गए, तो इधर आकर्षित हो जाएगा और वृत्तीय पथ पर गति करने लग जाएगा, जो अर्धवृत्त, अर्ध, अर्धवृत्तीय गति करेगा अभी बच्चों, क्योंकि पहले उसको कहाँ जाना है बच्चों, डी वन में जाना है। तो लंबवत चुंबकीय क्षेत्र, ये जो चुंबकीय क्षेत्र मैंने बताया, इस लंबवत चुंबकीय क्षेत्र के कारण वो धन आयन जो है वृत्तीय पथ पर क्या करता है, गति करता है। और वीडियो नंबर वन में बच्चों मैंने सबसे पहले आपको यही समझाने का प्रयास किया था बच्चों, इसलिए जो है बच्चों वीडियो सीक्वेंस से देखना बहुत ही आवश्यक हो जाता है बच्चों।
तीसरा पॉइंट बच्चों मैं आपको इसमें बता रहा हूं बच्चों, आप ध्यान देंगे। आरोपित वोल्टता, जो वोल्टेज आरोप कर, कर रखा हमने, आरोपित वोल्टता, आरोपित वोल्टता तथा चुंबकीय क्षेत्र की आवृत्ति, क्षेत्र की आवृत्ति इस प्रकार, इस प्रकार समायोजित करते हैं, इस प्रकार समायोजित करते हैं कि जैसे ही, जैसे ही आयन डी, जो दो डी हैं, डी के बाहर निकलता है, डी के बाहर निकलता है, उस समय, उस समय डी की ध्रुवता बदल जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। हमने क्या करना है कि जो आरोपित वोल्टेज है और जो चुंबकीय क्षेत्र है उसको इस प्रकार से एडजस्ट करना है, अर्थात जो इलेक्ट्रिक फील्ड है और मैग्नेटिक फील्ड है हमने इस प्रकार से एडजस्ट करना है कि जैसे वो फर्स्ट, ये देखो फिर मैं एक चित्र बना रहा हूँ, देखो बच्चों ये इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड हमने इस प्रकार से एडजस्ट करना है कि जैसे ही जो है वो इस डी में, पहले डी में प्रवेश कर रहा है, ठीक है बच्चों, तो इसने ये अर्धवृत्त बना दिया, अंदर वाला देख रहे हैं बच्चों, ये देखो ये छोटा सा यहाँ से शुरू हुआ वो घूमना, ये देखो तो यहाँ से पहले इसमें गया तो ये, ये पहले इधर जा रहा है तो इसका मतलब ये नेगेटिव था, तो ये इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड इस ढंग से एडजस्ट होते हैं कि तुरंत जो है पहले ये माइनस था तो इधर आएगा और तुरंत जो है ये, ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा तो इधर चल जाएगा, फिर कभी वो इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, इस प्रकार से आधा वृत्त इधर बनाएगा, आधा इधर बनाएगा, आधा इधर बनाएगा, आधा इधर बनाएगा, तो आधा आधा वृत्त मिला के पूरा वृत्त बन जाएगा। इस प्रकार से घूमता रहेगा और यहाँ से छोटी वृत्तीय कक्षा से कहाँ जाता रहेगा, उच्च ऊर्जाओं में जाता रहेगा बच्चों। ठीक है बच्चों, तो ये डी वन डी टू की ध्रुवता भी चेंज होती है। पहले ये माइनस होगा तो ये जो है आवेशित कण को अपनी ओर आकर्षित, आकर्षित करेगा और जब वो सेमी वृत्त बना देगा, आधा वृत्त बना देगा, तो तुरंत ये माइनस का प्लस हो जाएगा, ये, ये माइनस हो जाएगा। और जब ये प्लस हो जाएगा प्रतिकर्षित कर देगा, ये माइनस होगा उसको आकर्षित कर लेगा बच्चों। तो ये मैंने आपको तीसरा पॉइंट बता दिया बच्चों। तो फिर जो है बच्चों मैं अब आपको चौथा पॉइंट इसमें बता रहा हूँ बच्चों, और उसको आपको डिस्कशन हमने करना है बच्चों।
अब बच्चों इसका हमने अब डेरिवेशन निकालना है बच्चों, ठीक है बच्चों। अगला डेरिवेट, डेरिवेशन है बच्चों कि हम किस प्रकार से जो है उसकी आवृत्ति निकालेंगे बच्चों। अब देखो बच्चों, ध्यान देना है आपने। अब यहां पर डेरिवेशन है बच्चों, माना धन आयन, धन आयन प्लस क्यू, ठीक है बच्चों, है तथा, तथा वह डी के अंदर, डी के अंदर वी वेग से, वी वेग से गतिमान है, ठीक है बच्चों। वो किस वेग से गतिमान है, वी वेग से गतिमान है। तो बच्चों यहाँ पर दो फोर्स लगेंगे, वो पहले ही मैंने आपको बता दिया था बच्चों। मैं एक बार फिर बता दूं बच्चों, आपको बार बार रिकॉल किया जा रहा है बच्चों। ये देखिए बच्चों, ये चुंबकीय क्षेत्र है, कौन बना रहा है, वो जो वैद्युत चुंबक के बीच में सारा उपकरण रखा था आपने। अगर आपने मेरी पहली वीडियो देखी होगी, दूसरी वीडियो देखी होगी बच्चों, तो आपको क्लियर समझ में आ रहा होगा कि हमने पूरे जो उपकरण है उसको जो है एक जो है एक पात्र में रखा था, विद्युत रोधी पात्र में रखा था, उसमें कम दाब डाला था, उसमें अक्रिय गैस भरी थी और उस पात्र पर जो है हमने दोनों सिरों पर एक विद्युत चुंबक लगाया था एन और एस के बीच में। तो वो चुंबक कर क्या रहा है बच्चों, वो चुंबक कर क्या रहा है, वो चुंबक जो है इस आवेशित कण को जो है वृत्तीय मार्ग दे रहा है। ये देखो बच्चों, ये वृत्तीय मार्ग बना रहा है, आधा डी इधर आधा इधर डी। तो माना इसका केंद्र ओ है, मान लीजिए बच्चों, इसकी रेडियस, तो बच्चों अलग-अलग वृत्तों की रेडियस अलग है। जब वो पूरा जो है डी में घूमेगा तो उसका रेडियस कैपिटल आर हो जाएगा बच्चों, ठीक है बच्चों। ये लंबवत इसमें क्या कर रहा है, भी वेग से जो है इसमें लंबवत प्रवेश कर रहा है जो आपका आवेश क्यू है। अब इस वृत्तीय पथ पर घूमने के लिए जो है बच्चों, मैंने पहले ही बता दिया था बच्चों कि इसमें दो बल लगने हैं, एक लॉरेंज बल है और एक अभिकेंद्र बल है। तो बच्चों मैं बार-बार इसको ज़्यादा डिस्कस नहीं करूंगा, सीधा लॉरेंज बल लिख दूंगा बच्चों, तो कितना हो जाएगा क्यू वी वी, ठीक है बच्चों। वैसे Q V V sine theta होता है तो साइन थीटा 90 डिग्री पर है, और अभिकेंद्र बल कितना हो जाएगा बच्चों, ये जो लॉरेंज बल है यही अभिकेंद्र बल देगा, तो M V square upon R, ठीक है बच्चों। इसमें M V square upon R हो गया। आप यहाँ से जो है बच्चों, आप यहाँ से जो है आर भी निकाल सकते हैं और भी भी निकाल सकते हैं। चलो मैं पहले वेग निकाल देता हूँ। तो इधर देखो बच्चों, ये भी ये भी कट गए, ये हो गया ना बच्चों, ठीक है बच्चों। तो एम भी बराबर कितना हो गया, ये देखो एम भी बराबर कितना हो गया बच्चों, क्यू ये है, बी ये है और आर ये है, ठीक है बच्चों। तो वी बराबर कितना आ गया बच्चों, क्यू बी आर बटे एम। ये इसका वेग हमने निकाल दिया। किसका वेग निकाल दिया बच्चों? जो पार्टिकल क्या कर रहा है चुंबकीय क्षेत्र में डीज के अंदर जो है जो अर्धवृत्त में घूम रहा है, अर्ध एक, एक डीज में अर्धवृत्त में घूम रहा है, फिर दूसरे में अर्धवृत्त में पूरा एक सर्किल बना दे रहा है, उसका वेग आ गया क्यू बी आर बटे एम जो है उसका क्या आ गया बच्चों, उसका वेग आ गया। अब जो है डी, डी के भीतर, डी के भीतर अर्धवृत्त, अर्धवृत्त को, अर्धवृत्त को पार करने में, करने में लगा समय। तो बच्चों समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। अब बताओ बच्चों, आप ही बताएंगे दूरी कितनी तय करेगा आधे वृत्त में, पूरे वृत्त में तो परिधि के बराबर, तो आधे वृत्त में आधी परिधि, तो आधी परिधि कितनी हो जाएगी, टू पाई आर का आधा करो तो पाई आर हो जाएगा बच्चों, पाई आर. और चाल कितनी है बच्चों उसकी, वी। ये देखो समीकरण एक से हम क्या करेंगे, वी का मान यहां पर रख देंगे। तो ये जो टी आर रखा है आपका, ये आधे वृत्त को पार करने में लगा समय है। तो बच्चों रख दो, कितना हो जाए पाई आर तो ये है और भी का मान कितना है बच्चों, ये देख लीजिए मैं ऊपर उठा ऊपर कर रहा हूँ, पाई आर तो ये है और ये कितना बच्चों Q B R, Q B R बटे एम, ये जो एम ऊपर चल जाएगा बच्चों, पाई आर एम, पाई आर एम बटे Q B R, Q B R, R से आर कैंसिल हो गया बच्चों। तो बच्चों कितना आ गया बच्चों, मैं थोड़ा इसको यहाँ पर लिख दूं, मैं इधर लिख दूं, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बच्चों। ये जो टी समय आया ये क्या समय है बच्चों, उस आयन द्वारा आधे वृत्त को पार करने में लगा समय आ गया। तो कितना आ गया बच्चों, ये आ गया बच्चों पाई एम बटे क्यू बी। ठीक है बच्चों, ये आपको ध्यान देना पड़ेगा बच्चों, ये आधे वृत्त में को पार करने में, बीच के अंदर जो आधा वृत्त है उसको पार करने में लगा समय हमारा कितना आ गया बच्चों, पाई एम बटे क्यू बी आ गया है। तो बच्चों आधे वृत्त को पार करने में हमारे पास कितना समय आ गया बच्चों, मैंने निकाल दिया बच्चों, आप ध्यान देंगे, टी बराबर पाई एम बटे क्यू बी, ये है डीज के अंदर अर्धवृत्त को पार करने में आयन द्वारा या धन आवेशित कण द्वारा लगा समय। ठीक है बच्चों, अब हमने जो है cyclotron की जो है फ्रीक्वेंसी निकालनी है बच्चों। अब अगला पॉइंट है cyclotron आवृत्ति।
cyclotron आवृत्ति, cyclotron फ्रीक्वेंसी, cyclotron फ्रीक्वेंसी हमने निकालनी है बच्चों। बहुत ही महत्वपूर्ण है cyclotron फ्रीक्वेंसी, हम कैसे इसमें ज्ञात करेंगे। तो बच्चों जो हैं अब आपको cyclotron आवृत्ति पढ़नी है बच्चों, ठीक है बच्चों। अब इसमें महत्वपूर्ण यह है बच्चों, महत्वपूर्ण है कि cyclotron के कार्य करने के लिए, के कार्य करने के लिए प्रत्यावर्ती, प्रत्यावर्ती विभव का, प्रत्यावर्ती विभव का अर्ध आवर्तकाल, अर्ध आवर्तकाल, अर्ध आवर्तकाल समझे बच्चों, पूरा आवर्तकाल का आधा भाई, क्योंकि बच्चों जो है आधे साइकिल का लेना है, पूरी साइकिल का नहीं लेना है अर्ध आवर्तकाल, वो क्या हो जाएगा आधा। अगर टी पूरा आवर्तकाल है तो वो आधा आवर्तकाल समझते हैं बच्चों, आवर्तकाल का मतलब एक चक्कर का समय हो गया, वही होना चाहिए, वही होना चाहिए जो आयन का, आयन का किसी एक डी, दो डी है ना बच्चों, आधा आधे है ना, एक डी को पार करने में, को पार करने में लगता है, ठीक है बच्चों, पहले ही निकाल दिया बच्चों, करने में लगता है, निकाल रखा बच्चों मैंने, ये देखो ये निकाल तो रखा मैंने, आयन द्वारा एक डी को पार करने में लगा समय, ये निकाल दिया। और cyclotron में जो है जो प्रत्यावर्ती विभव है उसका आ-, आधा आवर्तकाल उसके बराबर होना चाहिए बच्चों। तो ये टी बाई टू क्या है, ये टी बाई टू प्रत्यावर्ती विभव का अर्ध आवर्तकाल है, पूरा तो टी होगा, ये किसके बराबर हो जाएगा, इस टी के बराबर। ये टी क्या है, आयन द्वारा उस डी को पार करने में लगा समय, मतलब वो डी आधा है, ये जो अर्धवृत्त है उसको पार करने में कितना समय लगा, और वो कितना निकाला था बच्चों मैंने, पाई एम बटे पाई एम बटे क्यू बी मैंने निकाला था बच्चों, ठीक है बच्चों, पाई एम बटे कितना निकाला था, क्यू भी निकाला था। तो यहाँ से बच्चों सीधे सीधे जो है बच्चों आप टी निकाल सकते हैं। तो अगर ये टी क्या है, ये प्रत्यावर्ती विभव का पूरा आवर्तकाल हो जाएगा, तो दो उधर गुणा कर दो, टू पाई एम बटे क्यू बी। ये देखो बच्चों, तो इससे हमने प्रत्यावर्ती जो विभव है उसका क्या निकाल दिया है, उसका आवर्तकाल निकाल दिया बच्चों। तो एक शर्त तो यही है बच्चों, बहुत ही महत्वपूर्ण शर्त है, cyclotron में क्या होना चाहिए, जो प्रत्यावर्ती विभव का अर्धचक्र है, ठीक है बच्चों, वो उस धन आयन द्वारा एक डी को पार करने में, अरे एक डी आधा सर, सर्किल है बेटा, तो आधा सर्किल में तो ये बता दिया इसके बराबर होना चाहिए। बहुत ही महत्वपूर्ण है बच्चों ये देखो बच्चों। तो अगर टी इतना है, अगर टी इतना है तो एन कितना हो जाएगा, एन आवृत्ति कितनी हो जाएगी, आवृत्ति तो क्या हो जाएगी, आवर्तकाल की आधी, अ, उल्टी हो जाएगी बच्चों। तो इसको निकालेंगे तो बच्चों कितना हो जाएगा बच्चों, इसका भी उल्टा कर दो तो कितना हो जाएगा, क्यू बी बटे टू पाई एम, ठीक है बच्चों। अब इधर देखिए बच्चों, इस आवृत्ति में कहीं भी ये आवृत्ति न किस पे निर्भर नहीं कर रही है, वेग पे निर्भर नहीं कर रही है, और ये किस पे निर्भर कर रही है, इस मास के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो रही है, जो पार्टिकल है उसके प्रोपोर्शनल हो रही है बच्चों। तो यही जो है बाद में जो है इस cyclotron की सीमाएं में आ जाता बच्चों। तो ये हमने उसकी आवृत्ति निकाल दी बच्चों, ठीक है बच्चों। और इसको अनुनादी, इसको कहते हैं, एन को कहते हैं अनुनादी आवृत्ति, प्रत्यावर्ती विभव की, प्रत्यावर्ती विभव की अनुनादी आवृत्ति, ठीक है बच्चों। तो हमने प्रत्यावर्ती विभव की क्या निकाल दी, अनुनादी आवृत्ति यहाँ पर ज्ञात कर दी है बच्चों। अब हमने अधिकतम गतिज ऊर्जा निकालनी है, अधिकतम गतिज ऊर्जा, अधिकतम गतिज ऊर्जा, मैग्नि-, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हमने निकालनी है बच्चों। अब इसमें क्या होगा बच्चों, अधिकतम काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए ये डी है बच्चों, ये देखो ये डी है। अब जो है ये पूरी रेडियस लेनी है, हमने क्या लेनी है यहाँ पर पूरी रेडियस कितनी मान ली है, आर मान ली है। और जो वेग है, जो उसका अधिकतम गतिज ऊर्जा के लिए हमको क्या चाहिए, मैक्सिमम वेग चाहिए। एक तो मैक्सिमम वेग चाहिए, दूसरा जो डी है, जो डी है उसकी क्या चाहिए, पूरी क्या चाहिए, रेडियस चाहिए।